Good morning students, how are you बेटा? I hope आप स्वस्थ होंगे। आज बेटा जो है हिस्ट्री में जो है चैप्टर फोर विचार, विश्वास और इमारतें के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो इस जो है लेसन में सबसे पहले हम टॉपिक लेते हैं स्तूप। स्तूप क्या है बेटा? स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या है? देखो बेटा, किसी वस्तु का ढेर स्तूप का विकास ही संभवतः मिट्टी के ऐसे चबूतरे से हुआ जिसका वर्णन मृतक की चिता के ऊपर अथवा मृतक की चुनी हुई अस्थियों के रखने के लिए किया जाता था। हम देखते हैं बेटा महात्मा बुद्ध के जीवन की प्रमुख घटनाओं, जन्म, संबोधि, धर्मचक्र प्रवर्तन तथा निवारण से संबंधित स्थानों पर क्या स्तूपों का निर्माण किया जाता था। तो यहाँ पर हमने क्या बताया बेटा, स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या बताओगे? किसी वस्तु का ढेर, ठीक है। और फिर हमने आपको बताया जो स्तूप कहाँ स्थापित होते हैं बेटा, जैसे महात्मा बुद्ध से संबंधित जो जन्म स्थल है या धर्मचक्र प्रवर्तन है या निवारण प्राप्ति है, तो वहाँ पर स्तूपों का निर्माण किया गया। अगली बात लेते हैं स्तूप बेटा, जैसे कि हम देखते हैं सांची का स्तूप, अमरावती का स्तूप। तो पहले हम यहाँ पर किसके बारे में बताएंगे? सांची के स्तूप के ऊपर बताएंगे। सांची भोपाल में एक जगह का नाम है और यह मध्य प्रदेश में स्थित है। सांची में एक प्राचीन स्तूप है जो कि अपनी सुंदरता के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। सांची का यह प्राचीन स्तूप महान सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? राजा अशोक के द्वारा। इस स्तूप का निर्माण कार्य तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व शुरू हुआ था। तो यहाँ से जानकारी हमें क्या मिली बेटा, जो सांची का स्तूप है वो राजा अशोक के द्वारा कौन सी शताब्दी के दौरान? तीसरी शताब्दी के दौरान, तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व के दौरान सांची का स्तूप का निर्माण किया गया था। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन सांची के स्तूप से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल बेगमों ने क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, स्पष्ट करें, व्याख्या करें। तो 19वीं सदी के यूरोप में में सांची के स्तूप को लेकर काफ़ी दिलचस्पी थी, क्योंकि सांची का स्तूप बेहद सुंदर व आकर्षक था। फ्रांस के लोगों ने सांची के पूर्वी तोरण द्वार को फ्रांस के संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए तोरण द्वार को फ्रांस ले जाने की मांग शाहजहाँ बेगम से की। ऐसी ही कोशिश जो है अंग्रेज़ों के द्वारा भी या अंग्रेज़ लोगों ने भी की, लेकिन बेगम नहीं चाहती थी कि सांची का स्तूप का यह तोरण द्वार कहीं और जाए। तो बेगम ने अंग्रेज़ों को और फ्रांसीसियों को जो है बेहद सावधानीपूर्वक तरीके से बनाई यही बनाई गई एक प्लास्टिक प्लास्टर जो है प्रतिकृति मतलब एक प्रकार से कॉपी दी और वे लोग उससे क्या हो गए, संतुष्ट हो गए। तो इस प्रकार से एक महान विरासत से हम जो है सुरक्षित रखने में सफल हो पाए। भोपाल की जो है बेगमों का स्तूप के संरक्षण में काफ़ी योगदान रहा। शाहजहाँ बेगम और सुल्तान जहाँ बेगम ने स्तूप के संरक्षण के लिए बहुत से कार्य किए। यदि हम बात करें उनके रखरखाव के लिए, काफ़ी जो धनराशि उन्होंने दान में दी, यहाँ तक कि संग्रहालय बनाने के लिए दान दिया। जॉन मार्शल ने बहुत सी पुस्तकें लिखी और उनके प्रकाशन के लिए भी बेगमों ने योगदान दिया। तो ये क्या है, सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल की बेगमों का क्या योगदान रहा, उसके ऊपर हमने आपको बताया। अब अगली बात करते हैं बेटा, ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में एक महत्वपूर्ण काल के ऊपर। यह काल विश्व के इतिहास में काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता था, क्योंकि इस काल में अनेक चिंतकों का को उदय हुआ, जैसे कि महात्मा बुद्ध, महावीर, प्लेटो, अरस्तु, सुकरात, इन सभी विद्वानों के जीवन के रहस्य को समझने की कोशिश की गई। यज्ञ और विवाद, यज्ञ के ऊपर अगर हम बात करें तो वैदिक परंपरा की जानकारी हमें ऋग्वेद से मिलती है बेटा। ऋग्वेद जो कि क्या था बेटा, प्राचीनतम वेद, प्राचीनतम वेद था ऋग्वेद। ऋग्वेद के अंदर जैसे हम देखते हैं अग्नि, इंद्र, सोम आदि देवताओं को जब पूजा जाता है। यज्ञ के समय लोग मवेशी, बेटे, स्वास्थ्य और लंबी आयु के लिए प्रार्थना करते थे। मतलब अधिकतर यज्ञ किसके लिए किए जाते थे? बेटे की कामना के लिए, अपने स्वास्थ्य के लिए, लंबी आयु के लिए, इस प्रकार से यज्ञ करवाए जाते थे। शुरू शुरू में यज्ञ सामूहिक रूप से किए जाते थे, बाद में घर के मालिक खुद यज्ञ करवाने लगे थे। राजसूय और जो है अश्वमेध यज्ञों का नाम है, ये यज्ञ राजा या सरदार द्वारा करवाया जाता था। अब हम यदि वाद विवाद की बातें करें तो महावीर तथा बुद्ध ने यज्ञों पर सवाल उठाए। शिक्षक का कार्य होता था एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूम घूम कर ज्ञान पर दर्शन में विश्व को जागरूक करना था। शिक्षक सामान्य लोगों में तर्क वितर्क करते थे। चर्चाएँ झोपड़ी तथा उपवनों में होती थी। ऐसे उपवनों में घुमक्कड़ मनीषी ठहरते थे। ऐसे में इन शिक्षकों के अनुयायी जब बनते चले गए। तो इस प्रकार से काफ़ी पक्ष विपक्ष देखने को भी मिलता है।
अब बात आती है स्तूप कैसे बनाए गए। आपसे ये क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, स्तूप क्या है, स्तूप कैसे बनाए जाते थे या उसकी संरचना के ऊपर व्याख्या करें। तो हमने यहाँ पर स्तूप क्या है उसके अर्थ के ऊपर बता दिया था आपको, और स्तूप कैसे बनाए जाते हैं तो उसके बारे में अभी बात करें तो स्तूप ज़्यादातर राजाओं द्वारा बनाए जाते थे। बड़े-बड़े राजा धन दान देते थे जिसे स्तूप बनाए जाते थे। बड़े-बड़े शिल्पकार या व्यापारी लोग भी दान देते थे जिससे स्तूप बनाए जाते थे। कभी-कभी गांव के साधारण महिला और पुरुष भी दान दिया करते थे जिससे स्तूप बनाने में आसानी भी होती थी। भिक्षु और भिक्षुणियों में भी दान दिया करते थे जिससे स्तूप बनाए जाते थे। तो इससे ये पता चलता है कि ज़्यादातर स्तूप दान द्वारा ही बनाए जाते थे। अगर स्तूप की अब हम बेटा बनावट के ऊपर बात करेंगे, संरचना और बनावट कैसी थी। स्तूप प्राय गोलाकार होता था। स्तूप को जो संस्कृत भाषा में एक प्रकार से टीला भी कह सकते थे हम। स्तूप का जन्म एक गोलार्ध के लिए हुए मिट्टी के टीले की भांति होता था। इसके बाद में इसे अंड कहा जाता था। धीरे धीरे इसकी बनावट में बदलाव होने लगा और अंड के ऊपर एक क्या बनाई जाने लगी बेटा, हर्मिका बनाई जाने लगी। यह छज्जे जैसे ढांचा देवताओं का घर जैसा देखने को मिलता था यह समझा जाता था। हर्मिका से एक मस्तूल निकलता था जिसे यशिष्ठ कहते थे, जिस पर अक्सर एक छतरी लगी होती थी। टीले के चारों ओर एक वेदिका भी होती थी। तोरण द्वार स्तूपों की सुंदरता को बढ़ाते हैं। उपासक पूर्वी तोरण द्वार से प्रवेश करके स्तूप की परिक्रमा भी करते थे। तो यहाँ पर हमने क्या बताया, स्तूप के संरचना और बनावट के ऊपर। तो एक क्वेश्चन यहाँ पर आप नोट कर लेंगे, स्तूप का अर्थ और स्तूप की जो है निर्माण के ऊपर और स्तूप की बनावट के ऊपर हमने आपको बताया। एक हम देखते हैं दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि स्तूप के जो है संरक्षण में भोपाल की बेगमों ने क्या योगदान दिया। ठीक है बेटा, अब हम लेते हैं स्तूप की जो है खोज के ऊपर। प्रत्येक स्तूप का अपना इतिहास है। हम देखते हैं स्तूप, एक तो सांची का स्तूप और एक अमरावती का स्तूप देखने को मिलता है। तो अभी हम जो है अमरावती स्तूप के ऊपर बात करते हैं। तो इस स्तूप में अवशेषों के रूप में मूर्तियाँ, पत्थर मिले जो कि बाद में अलग-अलग जगह ले गए। जैसे हम देखते हैं बंगाल, मद्रास, लंदन। तो अंग्रेज अफसरों के बागों में अमरावती की मूर्तियाँ पाई गई हैं। एक अच्छा इंसान आर मतलब सॉरी, रच एल कोल। इनका मानना था कि असली कृतियाँ जहाँ की है, वह वही रखनी चाहिए। सांची का स्तूप बन बच गया, जबकि अमरावती का स्तूप नहीं बच पाया। तो अब यहाँ पर हम यही बात जानेंगे, सांची के स्तूप तो जो बच गया, लेकिन अमरावती का स्तूप जो नहीं बचा, नष्ट हो गया, उसके पीछे नष्ट होने के पीछे क्या कारण थे मतलब नष्ट क्यों हुआ, उनके ऊपर हम लेंगे। ये भी एक क्वेश्चन बनेगा यहाँ पर, अमरावती का स्तूप किन कारणों से नष्ट हो गया, नष्ट क्यों हुआ। तो अमरावती का जो स्तूप है, सांची के स्तूप के जैसा एक सुंदर स्तूप था। अमरावती का स्तूप आंध्र प्रदेश में था। अठारह सौ चौवन में आंध्र प्रदेश के कमिश्नर ने अमरावती की यात्रा की थी। उन्होंने वहाँ जाकर बहुत से पत्थर और मूर्तियों जो जमा की और उन्हें मद्रास ले गए। उन्होंने बताया कि अमरावती का स्तूप बौद्धों का सबसे जो क्या है, शानदार स्तूप था। इसके बाद में 1850 ईस्वी में अमरावती के पत्थर अलग-अलग जगहों पर ले जाए जा रहे थे। तो कुछ पत्थर कलकत्ता व एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल पहुँचे, तो कुछ पत्थर मद्रास पहुँचे, तो कुछ पत्थर लंदन पहुँचे, तो कई मूर्तियों को अंग्रेजी अफसरों ने अपने बागों में लगवाया। हर नए अधिकारी अमरावती में से जो मूर्ति उठाकर ले जाता था और कहता था कि हमसे पहले भी अधिकारी मूर्ति लेकर गए हैं तो हमें मत रोको। तो इस प्रकार से हम देखते हैं अमरावती जो स्तूप था वो क्या हो गया बेटा, नष्ट हो गया। अब हम जैन धर्म के ऊपर बात कर लें। देखो बेटा, भारत में वैसे आठ धर्मों का बोलबाला था, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध धर्म, शैव, वैष्णो, ठीक है, शैववाद, वैष्णववाद। तो ये जो है आठ धर्मों का बोलबाला था। तो जैन धर्म भारत के प्राचीन धर्मों में से एक माना जाता है। जैन धर्म की शिक्षाएँ छठी सदी ईस्वी पूर्व से पहले ही भारत में प्रचलन में थी। जैन धर्म में जो भी महान पुरुष या शिक्षक होता था है उसे तीर्थकर कहा जाता था। महावीर उन्हें तीर्थकर में से सबसे प्रसिद्ध ऐसा माना जाता था कि महावीर से पहले तेईस तीर्थकर मतलब शिष्यक हो चुके हैं। महावीर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। मैं बात करूं अगर प्रथम जो तीर्थकर थे वो ऋषभदेव, जबकि हम देखते हैं पहले जो तीर्थकर क्या बताया मैंने, ऋषभदेव। तेईसवें तीर्थकर थे पार्श्वनाथ और चौबीसवें तीर्थकर कौन थे, महावीर स्वामी।
महावीर स्वामी। ये क्या थे? चौबीसवें तीर्थकर। ठीक है बेटा, पूछ लिया जाता है एक नंबर में। प्रथम पूछे तो आप क्या बताएँ? ऋषभदेव। तेईसवें पूछे तो पार्श्वनाथ और चौबीसवें महावीर स्वामी। अब कई बार एक नंबर में ये भी पूछ लिया जाता है महावीर स्वामी से संबंधित। अगर जन्म की बात करते तो 540, हालाँकि जो है महावीर के जन्म से संबंधित अनेक विद्वानों ने इतिहासकारों ने अलग अलग मत दिए हैं, विचार व्यक्त किए हैं, लेकिन जन्मस्थल 540 ईस्वी के लगभग कहाँ? वैशाली के कुंडग्राम में। पिता का नाम सिद्धार्थ, माता का नाम त्रिशला और उपाधि चौबीसवें तीर्थकर की माने जाते हैं। अन्य नाम निगंठ नाटपूत, नोट करेंगे बेटा, निगंठ नाटपूत इसका जो है अन्य नामों में से एक नाम था। तो ये महावीर जो है से संबंधित जो कुछ महत्वपूर्ण जो है बातें, ये भी आप नोट करेंगे। अब बात आती है जैन धर्म की जो शाखाएँ। देखो बेटा, जैन धर्म की दो शाखाएँ थी, श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेतांबर का मतलब होता है श्वेत वस्त्र धारण करने वाला। दिगंबर प्राय क्या होता था? वस्त्र नहीं पहनता था। ठीक है, तो अब हम किसके ऊपर बात करें बेटा? जैन धर्म की शिक्षाओं के ऊपर। देखो, जैन धर्म की शिक्षा की अगर हम बात लें तो जैन धर्म की पहली शिक्षा है कि पत्थर, चट्टान और जल जैसी निर्जीव चीज़ों में भी जीवन है, मतलब जीवन निवास करता है। जीवों के प्रति अहिंसा जैन धर्म की शिक्षा है कि हमें जीवों के साथ किसी भी प्रकार की हिंसा नहीं करनी चाहिए, खासकर इंसानों, जानवरों और पेड़ पौधों और कीड़े मकोड़े को नहीं मारना चाहिए। जैन धर्म की जो है तीसरी शिक्षा है जन्म और पुनर्जन्म का चक्कर कर्म द्वारा निर्धारित होता है, अर्थात हमें जैसे कर्म करते हैं हमें उसे ही उसी प्रकार का अगला जन्म मिलता है। कर्म के चक्कर से मुक्ति के लिए त्याग और तपस्या बेहद ज़रूरी है। तो ये सभी क्या हैं? जैन धर्म की मुख्य शिक्षाएं व सिद्धांत। अगली, जैन साधु और साध्वी के पाँच व्रत कौन से थे? हत्या न करना, चोरी न करना, झूठ न बोलना, ब्रह्मचर्य का पालन करना और धन संग्रह न करना। ये सभी क्या थे? जैन धर्म से संबंधित पाँच व्रत। अब बेटा हम महात्मा बुद्ध के ऊपर ले लें। महात्मा बुद्ध के बारे में जो इम्पोर्टेंट जो है बातें जो एक नंबर में जो पूछी जा सकती है, जैसे बौद्ध धर्म के संस्थापक, ये नोट करना बेटा अपने फेयर नोट में। बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? महात्मा बुद्ध थे। इनका पूरा नाम कौन क्या था? गौतम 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 बुद्ध पिता, बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। जन्म कब हुआ? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व। जन्म स्थान क्या था? लुम्बिनी, नेपाल में जो कि। पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन। माया माता का नाम क्या था? माया देवी। और बुद्ध के जन्म के सात दिन बाद इसकी मृत्यु हो गई। सौतेली माँ का नाम क्या था? प्रजापति गौतमी। बुद्ध के पुत्र का नाम क्या था? राहुल। तो ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं बुद्ध, महात्मा बुद्ध से संबंधित जो एक नंबर में पूछे जा सकते हैं। नोट कर लेना इनको। अब बात आती है बुद्ध द्वारा देखे गए चार दृश्य हैं। बूढ़ा व्यक्ति, एक बीमार व्यक्ति, एक लाश व्यक्ति और एक संन्यासी व्यक्ति। अब यहाँ पर हम बुद्ध की शिक्षाओं की बात करेंगे। बुद्ध की शिक्षाएँ त्रिपिटक में संकलित है। तीन पिटक होते थे, सूत पिटक, विनय पिटक, अधिगम पिटक। सूत पिटक, विनय पिटक और अधिगम पिटक। घोर तपस्या और विषयाशक्ति के बीच मध्य मार्ग अपनाकर मनुष्य दुनिया के दुखों से मुक्ति पा सकता था। भगवान का होना अप्रासंगिक, यह दुनिया अनित्य है और लगातार बदल नहीं, बदल रही है। इस दुनिया में कुछ भी स्थायी नहीं है। समाज का निर्माण इंसानों ने किया है। इसके साथ साथ हम देखते हैं बुद्ध, तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। इस दुनिया में दुख की ही दुख है और दुख का कारण इच्छा व लोभ व लालच देखने को मिलता है। ये सभी क्या थी? महात्मा बुद्ध की शिक्षाएँ व सिद्धांत। ये भी नोट करना। अगली बात आती है पौराणिक हिंदू धर्म का उदय। हिंदू धर्म सबसे प्राचीनतम धर्म में से एक है। इसमें विष्णु और शैव परंपरा शामिल है। विष्णु धर्म के लोग विष्णु की उपासना करते थे, जबकि शैव धर्म के लोग शिव की उपासना करते थे। तो यहाँ पर वैष्णु को जो है विष्णु की मुख्य देवता होता था, जबकि शैव में शिव मुख्य देवता माना जाता था। वैष्णुवाद में कई अवतारों को जो है महत्व दिया जाता था। ऐसा माना जाता है कि जब संसार में पाप बढ़ता है तो भगवान अलग-अलग अवतारों में संसार, संसार की रक्षा करता है। इस परंपरा में दस अवतारों की कल्पना की गई है। मूर्ति पर पूजा की जाती थी। शिव भगवान को उनकी जो है प्रतीक लिंग के रूप में दर्शाया जाता था। अब हम बात करेंगे इसके ऊपर बेटा, मंदिरों के निर्माण के ऊपर। प्रारंभ में मंदिर एक चौकोर कमरे की तरह होते थे, जिसे प्राय क्या नाम दिया गया बेटा? गर्भगृह नाम दिया गया।
इनमें एक दरवाज़ा होता था जिसमें पूजा करने के लिए अंदर जा सकते थे, मूर्ति की पूजा की जाती थी। फिर बाद के समय गर्भगृह के ऊपर एक ढांचा बनाया जाता था, जिसे प्राय क्या नाम दिया जाता था बेटा? शिखर नाम दिया जाता था। मंदिर की दीवार पर जो है चित्र उत्कीर्ण किए जाते थे। उत्कीर्ण मतलब उकेरना बेटा, दीवारों पर इस प्रकार से हम देखते हैं भित्ति चित्र या उत्कीर्ण चित्र उकेरे जाते थे। फिर धीरे धीरे मंदिरों को बनाए जाने वाले तरीके या विकसित होते गए। अब मंदिरों में विशाल सभास्थल, ऊँची दीवार बनाई जाने लगी। प्रारंभ में कुछ मंदिरों को पहाड़ों से काटकर गुफा की तरह बनाया भी जाता था। तो ये क्या बातें बताई हमने? मंदिरों के निर्माण और मंदिरों की विशेषता। क्या बताया? मंदिरों की विशेषता बताओ, तो आप ये, ये नोट करेंगे। तो बेटा इस वीडियो के माध्यम से जो भी टॉपिक मैंने आपको समझाए, I hope आपके समझ में आ गए होंगे। इन सभी टॉपिक से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं उन सभी क्वेश्चनों को अपने फेयर नोट में राइट करेंगे और लर्न करेंगे। Okay, nice talking to you बेटा, थैंक यू.